वीडियो एडिटिंग के लिए ये पहला सॉफ्टवेयर है, नाम है इसका camtasia। और आप ये जानना चाहेंगे कि ये सॉफ्टवेयर की खास बात क्या है, मतलब अगर आप एडिटिंग करना चाहते हैं यूट्यूब के लिए तो क्या ये जो सॉफ्टवेयर है ये आपके काम का है या नहीं है। मैं इसकी सबसे खास बात आपको बता देता हूँ, आप खुद डिसाइड कर लेना। सबसे पहली जो बात है इस सॉफ्टवेयर की, camtasia की पहली बात है, ये बहुत ही लाइट वेट सॉफ्टवेयर है, यानी कि तीन सौ एम बी के आसपास में ये सॉफ्टवेयर है, इसकी जो फाइल है। और उसको अगर आप कंपैरिजन करते हैं एडोब प्रीमियर से, फाइनल कट प्रो से, तो वो कई कई जी बी तक अपना जो है स्पेस ऑक्यूपाई कर लेते हैं। उनके लिए रैम की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, ग्राफिक्स कार्ड भी उनको चाहिए होता है, मतलब ग्राफिक्स कार्ड के साथ के अंदर वो अच्छा काम करते हैं, बिना ग्राफिक्स कार्ड के वो ढंग का काम नहीं करते। तो अगर आपके पास में हाई एंड पी सी है तो आप चाहे camtasia यूज़ करें, एडोब प्रीमियर यूज़ करें या फाइनल कट प्रो यूज़ करें। फाइनल कट प्रो वैसे सिर्फ मैक के ऊपर चलता है, मगर आपके लिए अच्छी बात यह है कि जैसे तीस चालीस हज़ार रुपए के बीच में अगर आपने लैपटॉप लिया है हाल ही के अंदर, या फिर हो सकता है कि चार पाँच साल पुराना भी आपके पास में लैपटॉप हो, उसके अंदर भी camtasia चल जाएगा। तो एक और जो दूसरी खास बात है इसके camtasia के बारे में कि ये एक्चुअल के अंदर वीडियो एडिटिंग से ज़्यादा इसको जिस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग और ट्यूटोरियल्स को बनाने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। मगर फिर भी आप इसमें किसी भ्रम में मत रहना कि ये सिर्फ और सिर्फ छोटे मोटे चीज़ों के लिए, ये बहुत ही पावरफुल मुझे सॉफ्टवेयर लगता है। मैं इसको एक्सटेंसिवली यूज़ करता हूँ। मैंने कई सारे यूट्यूबर्स को इसको यूज़ करते देखा है। एक चैनल आता है ईशान एल एल बी नाम से, वो वन मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स हैं उसके, अभी मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं कितना, वो भी इसी सॉफ्टवेयर को यूज़ करता है क्योंकि उसके कई सारे वी एफ एक्स मैंने देखे हैं, वो बिल्कुल इसी सॉफ्टवेयर से निकले हुए हैं। उनको देख के आराम से पता पड़ जाता है। थोड़े टाइम में आपको पता पड़ जाएगा कौन से सॉफ्टवेयर से इसकी एडिटिंग की गई है थोड़ा सा आगे जाने पर। तो तीसरी जो इसकी सबसे खास बात है वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर जैसे अगर ग्राफिक्स कार्ड आपके लैपटॉप के अंदर नहीं है तो आपको क्या है कि रेंडरिंग करने में थोड़ी सी समस्या आती है। मगर मैंने इसके अंदर जो ऑब्जर्व किया है, मेरे पास में जो है छः जी बी का बिल्कुल लेटेस्ट ग्राफिक्स कार्ड मैंने अभी अभी अपग्रेड किया था, जो कि पचास हज़ार रुपये के आसपास में पड़ा था, मगर उस कार्ड को ये यूज़ ही नहीं करता। इसके पहले वाले को भी यूज़ नहीं करता था, उसको भी यूज़ नहीं करता, मतलब एक परसेंट भी उसको यूज़ नहीं करता। और जब मैंने इसको एक सिमिलर प्रोजेक्ट को इससे रेंडर किया और मैंने अपने दूसरे लैपटॉप से रेंडर किया तो करीब करीब उनके अंदर बराबर सा ही समय लगा। हालांकि समय ज़्यादा लगा, दोनों के अंदर ही समय ज़्यादा लगा। मतलब जैसे अगर दस मिनट का अगर वीडियो है उसको रेंडर करने में आ, करीब दस मिनट ही लगे, इसके अंदर दस लगे और लैपटॉप के अंदर ग्यारह बारह मिनट लगे होंगे, इसके ज़्यादा अंतर नहीं लगा। मगर फिर भी जो खास बात है, जो अच्छी बात है, वो ये है कि ये ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर इतनी डिपेंडेंसी नहीं है। ज़्यादातर जो लैपटॉप्स हैं वो आपके आ, सस्ती जो रेंज के अंदर आते हैं उसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड नहीं होता, मगर आप प्रोसेसर आई फाइव जो है fourth generation, fifth generation, six generation आप लेते हैं तो उसके लिए ये बिल्कुल सेट है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये अच्छी चीज़ है इसकी। और इसके अलावा मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ कि इसके अंदर इफ़ेक्ट्स की भी भरमार है और एनिमेशंस की भी भरमार है। इसका एक जो फीचर है जिसको एनिमेशन ये कहते हैं, मगर वो एनिमेशन नहीं है, वो मैं उसको पैन एंड जूम मानता हूँ, उसका technical word pan and zoom है। मगर वो जो फीचर है वो इतना अच्छा है कि मैं कई बार जानबूझ के camtasia के ऊपर ही एडिट करना चाहता हूँ यूट्यूब के वीडियोस, क्योंकि दो चीज़ है, आप अच्छी तरीके से समझ लीजिए इस चीज़ को कि पहली चीज़ तो ये है कि आप यूट्यूब के जो वीडियोस हैं उनको जल्दी से जल्दी अपलोड करना चाहते हैं बनने के बाद में। आपने सीधा फाइल डाली और फटाफट उसको अपलोड करने के लिए फटाफट कट कट किया, दो तीन उसके ऊपर और चीज़ें डाली और उसको अपलोड करना चाहते हैं। दूसरी जो चीज़ है यूट्यूब के लिए वो ये है, यूट्यूब वाले जो वीडियोस होते हैं आपके पाँच छः सात दस मिनट के ऊपर होते ही नहीं हैं। तो ज़्यादा बड़ा अगर प्रोजेक्ट नहीं है, छोटा प्रोजेक्ट है, तो उसके अंदर तो किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आती इस सॉफ्टवेयर के अंदर। तो मैं कई सारे और सॉफ्टवेयर यूज़ करूंगा, मगर इस सॉफ्टवेयर की जो सबसे ज़्यादा खास बात है मैं दोबारा से आपको बता देता हूं, ट्रेनिंग की शुरुआत करने से पहले बहुत ही लाइट वेट है। आपका लाइट वेट होने के साथ ही के अंदर आपका जो भी लैपटॉप है उसके ऊपर ये काम कर जाएगा। उसके अलावा ये बहुत ही फास्ट है और सबसे अच्छी बात जो है, चौथी जो अच्छी बात है इसकी, वो है ये इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग। बेसिकली ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए ही सॉफ्टवेयर को बनाया गया है और ये दुनिया का number one screen recording editing software है। मगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अलावा जो कुछ भी है वो भी इस पर चल जाता है। जैसे अभी जो जो वीडियो इस समय जो चल रहा है ये भी मैं इसी के ऊपर एडिट करने वाला हूँ और ये फोर के फुटेज है, फोर के फुटेज है, यानी कि थोड़ी सी जो फुटेज है वो भी दो तीन जी बी की बनने वाली है, मगर उसको भी आराम से हैंडल कर लेगा। और मैं उसको थोड़ा सा कंप्रेस करके और यूट्यूब के ऊपर अपलोड करने वाला हूँ, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर जब अपलोड करते हैं तो three three M B P S, four M B P S इसके ऊपर अपलोड करने ठीक रहता है, ज़्यादा करने से फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप अगर डिटेल्ड अगर दे रहे हैं तो उसमें कोई मतलब नहीं है। और ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो मोबाइल के ऊपर ही यूट्यूब को देखते हैं, तो यूट्यूब मोबाइल के हिसाब से three M B P S, six M B P S last होता है। सिक्स एम बी पी एस के ऊपर आप अपना जो है प्रोजेक्ट रेंडर कर सकते हैं। ये टेक्निकल डिटेल्स अगर आपको समझ नहीं आ रही है तो इस पूरे के अंदर प्रोसेस में मैं आपको बताऊंगा। और ज़ीरो से लेकर सौ तक camtasia के बारे में इस ट्रेनिंग जो पूरा का पूरा प्लेलिस्ट है इसमें मैं कवर करने वाला हूं। ये सारे के सारे वीडियोस आप सीक्वेंस से देखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मैं लिंक्स नीचे दे दूंगा कहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैं किसी क्रैक का लिंक नहीं दूंगा क्योंकि मैं पायरेसी के बिल्कुल खिलाफ हूं, पायरेसी नहीं करनी चाहिए। आ, मैं इसका ऑफिशियल लिंक दे दूंगा, उसके बाद में आप जो डिसीजन लेते हो वो आपकी खुद की मर्जी है। तो चलिए शुरू करते हैं camtasia की ट्रेनिंग Banao Dikhao के साथ में। आ जाइए।